विलियम शेक्सपियर की एक बहुत फेमस लाइन है that hell is empty and all the devils are here, यानी नर्क खाली है और सारे हैवान यहाँ धरती पर मौजूद है। हमें ये लाइन तब सच लगने लगती है जब हम किसी इंसान को इंसानियत भूल कर कोई ऐसा काम करते हुए देख ले जो हमें सोच में मजबूर कर दे कि क्या कोई एक नॉर्मल इंसान ऐसा काम कर सकता है। साइकोपैथ्स, इस टर्म के बारे में तो हमने सुना ही होगा, या तो फिल्म्स में या फिर असली ज़िंदगी में। और जैसे ही हम साइकोपैथ्स सुनते हैं हमारे दिमाग में एक इमेज फॉर्म हो जाता है जहाँ पे एक इंसान अपने खून से लथपथ भरे वेपन को पकड़ के अपने आंखों में बिना किसी गिल्ट के जी रहा है। इस अनस्टेबल इंसान की आंखें तो इंसानों जैसी होती है, लेकिन सोच एक जानवर की जैसी होती है। psychopath चेकलिस्ट एक psychopath असेसमेंट टूल है जिसके ऑथर ने साइकोपैथ्स को कुछ इस तरीके से डिफाइन किया है। They are intra species predators who use charm, manipulation, intimidation and violence to control others and to satisfy their selfish needs. लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि कोई इंसान आखिर ऐसा क्यों सोचता है and what makes a psychopath a psychopath. 29 अक्टूबर 2004 जालंधर पुलिस को ये खबर मिलती है कि उनके बनाए गए एक स्केच से हूबहू एक इंसान दिखाई दिया गया है जो एक साइकिल पर थाली से भरी टॉफीज लेके जा रहा है। Station house officer Pritam Singh ने उसे पकड़ने की कोशिश की and he was successful in that. उस इंसान का नाम था Darbara Singh, an ex army man who worked in a leather factory. लेकिन एक रोज़ की तरह सुबह जाने वाले इंसान का स्केच पुलिस के पास आखिर क्यों था और दरबारा सिंह के पास थालियों में भरकर टॉफीज क्यों थी? वेल, सितंबर 2004 में उस इलाके में तहलका मच चुका था क्योंकि पिछले 4 महीनों में कुल 14 बच्चे गुमराह थे, जिनमें से 10 वर मिसिंग। एक जगह एक बच्चे का हाथ और दूसरी जगह एक 10 साल की बच्ची की डीकंपोज होती हुई बॉडी। पुलिस को एक ऐसे इंसान पे शक था जो साइकिल चलाता हो और जिसकी दिमागी हालत ठीक नहीं थी। पकड़े जाने पर दरबारा सिंह के चेहरे पर डर भी नहीं था, गिल्ट तो बहुत दूर की बात है। And he confessed that he targeted 23 kids, जिसमें से ही हैड किल्ड 17 किड्स। पुलिस को स्टेटमेंट देते हुए दरबारा सिंह ने यह कहा कि उसे इस सब का बिल्कुल भी पछतावा नहीं है एंड उसे माइग्रेंट लेबर्स और उनके बच्चों पर ग्रज था। 1996 में उसने एक माइग्रेंट लेबर की बेटी को मॉलेस्ट करके उसका मर्डर करने की कोशिश की थी। पकड़े जाने पर उसे 30 साल की सज़ा सुनाई गई, लेकिन on the basis of good behaviour he was release. उसके लाइफ के 6 साल बर्बाद हुए थे because of a migrant labour and इसी के वजह से रिवेंज लेने के लिए अब वो माइग्रेंट लेबर्स के बच्चों को टारगेट करता। वो बच्चों को चॉकलेट देकर अपनी ओर आकर्षित करता, उन्हें किडनैप करता और फिर उन्हें टॉर्चर करता जब तक वो मर ना जाते। इसी के साथ साथ उन्हें सेक्सुअली मॉलेस्ट भी करता। जालंधर के एसएसपी जिन्होंने दरबारा सिंह को गिरफ्तार किया था, उन्होंने ये कहा that they had found the skeletal remains of the 17 children. अब आप ही सोचिए, एक नॉर्मल इंसान को ऐसी जगह ले जाया जाए जहां पर 17 बच्चों के कंकाल है तो उसका क्या रिएक्शन होगा।
It is pretty obvious कि वो डर जाएगा और वहाँ से उसे भागने का मन करेगा। तो अब सोचिए दरबारा सिंह एक नॉर्मल इंसान से कितना ज़्यादा डेंजरस है, as he was the one to kill and torture these kids. और वो ये सब इसलिए करता क्योंकि उसे एक कम्युनिटी से रिवेंज लेना था जिसने उसे जेल भेजा था for rape and attempt to murder. On the top of that उसने पुलिस को ये भी बताया कि अगर वो इतना जल्दी पकड़ा ना जाता तो वो और बच्चों को टारगेट करता। इससे हमें ये पता चलता है कि दरबारा सिंह और उसके जैसे कई क्रिमिनल्स जब क्राइम कमिट करते हैं तो उनको नंबर वन कोई गिल्ट नहीं होता and number two they have zero empathy with their victims. लेकिन अब आप सोचोगे कि ऐसा होता क्यों है? So for that we first need to analyse the brain of a psychopath. What exactly goes on inside the brain of a psychopath? इंसानों ने बनाई दुनिया की सबसे खूबसूरत और सबसे बदसूरत और भयानक चीज का ओरिजिन एक ही है, the human brain. Psychopaths की psychopathy उनके ब्रेन से जुड़ी हुई है। यूनिवर्सिटी ऑफ विस्कॉन्सिन मेडिसिन के रिसर्चर्स ने ये रिसर्च कैरी आउट किया था जिसमें दो ह्यूमन ब्रेन्स को एक साथ कंपेयर किया गया था। एक जो psychopath डायग्नोज हुए थे और दूसरे जो हारिस psychopath के चेकलिस्ट के 20 प्लस पैरामीटर्स के हिसाब से साइकोपैथ्स नहीं थे। अब जब इन दोनों के ब्रेन इमेजेस को कंपेयर किया गया तब ये पता चला कि साइकोपैथ्स के दो अलग ब्रेन हिस्से हैं, यानी वेंट्रोमेडिकल प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स और एमिगडाला में कम कनेक्शंस है। वेंट्रोमेडिकल प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स यानी VMPFC brain का वो हिस्सा है जो ब्रेन और एम्पैथी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, और एमिगडाला का काम होता है to process strong emotions such as anger, anxiety, fear and pleasure. जहां रिसर्च किया गया था वहां के assistant professor of psychiatry Michael Coynes का ये कहना है, साइकोपैथ्स के ब्रेन के वो दो स्ट्रक्चर्स जो इमोशन और सोशल बिहेवियर को रेगुलेट करने के लिए जाने जाते हैं वो एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते। लेकिन ये कनेक्शन वीक होने से क्या होता है, इसके लिए हमें यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो और यूनिवर्सिटी ऑफ मेक्सिको के न्यूरोसाइंटिस्ट के द्वारा किए गए रिसर्च को समझना होगा। हम क्राइम स्टोरीज को देखकर या सुनकर ये सोच में पड़ जाते हैं कि कोई इंसान ऐसा कैसे कर सकता है। So the answer to this is the brain scan of 80 prisoners. 18 से लेकर 50 साल के प्रिजनर्स को psychopathy के टेस्ट के थ्रू गुजरना पड़ा। दूसरे स्टेप में उनको जानबूझकर ऐसे सिनेरियोज दिखाए गए जिसमें ह्यूमंस को इंटेंशनली हर्ट किया जा रहा है। उनके रिस्पॉन्सेज को एग्जामिन करने के लिए उनको शॉर्ट वीडियोस भी दिखाए गए जिसके अंदर पेन के द्वारा जो होते फेशियल एक्सप्रेशंस है वो दिखाए गए। प्रिजनर्स के ब्रेन के ओवरऑल रिएक्शन को ऑब्जर्व करने के लिए फंक्शनल एमआरआई का यूज किया गया and the result showed that there was less और no activity in the areas linked to empathy. इसका मतलब ये है कि उनको दूसरों का दर्द और उनके लिए एम्पैथी बिल्कुल महसूस नहीं होती है, लेकिन उनके ब्रेन के इंसुला नाम के रीजन में एक हायर एक्टिवेशन नजर आया था और आयरॉनिकली वो एरिया इमोशनल अवेयरनेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जीन डेसिटी जो एक न्यूरो साइंटिस्ट है वो ये कहते हैं कि ये साइकोपैथ्स अपने वायलेंट एक्शन को लेकर इमोशनली अवेयर तो होते हैं, लेकिन उनके ब्रेन के दूसरे हिस्से में रजिस्टर नहीं होता, जिसकी वजह से वो इतने ज़्यादा इनसेंसिटिव बन जाते हैं और उनमें एम्पैथी खत्म हो जाती है। इसके अलावा यह भी पाया गया है कि साइकोपैथ्स अक्सर डिसीजन मेकिंग में कुछ ना कुछ गलती कर ही देते हैं और इसकी वजह से वो खुद के और दूसरों के जिंदगी के साथ बुरा कर बैठते हैं। ये ट्रेट भी उनके दिमाग से जुड़ा हुआ होता है। हमारे दिमाग में स्ट्रेटम नाम का एक रीजन होता है जो कि चॉइस रिलेटेड टास्क के लिए काम आता है और वी एम पी एफ सी हमारे ब्रेन को मेंटल टाइम ट्रैवल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। यानी कि हम ये फील कर सकते हैं कि हमें फ्यूचर में कैसा फील होगा based on the decisions that we take in the present. अब इन दोनों पार्ट्स में प्रॉपर कनेक्शन नहीं होने की वजह से साइकोपैथ्स प्रॉपर डिसीजंस नहीं ले पाते, जिनकी वजह से वो खुद के और दूसरों की जिंदगी को भी हार्म करते हैं। अब ये ध्यान रखना जरूरी है कि साइकोपैथिक फीचर्स होने का मतलब ये नहीं है कि वो इंसान वायलेंट हो अपने एक्शंस में। Psychopathic traits are not always about crimes, लेकिन उनमें पैथोलॉजिकल लाइंग एंड नार्सिसिज्म जैसे नेगेटिव ट्रेट्स मौजूद हो सकते हैं। तो अब इससे ये पता चलता है कि psychopathy एक मेंटल बीमारी है, एक मेंटल इलनेस है। तो अब इसके इलाज का क्या? क्या एक psychopath का इलाज करके उसे नॉर्मल बनाया जा सकता है? हारे साइकोलॉजिकल चेकलिस्ट के फाउंडर रॉबर्ट हारे का ये कहना है कि साइकोपैथ्स को ये रियलाइज ही नहीं होता कि वो किसी मेंटल प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं। उनको ठीक करने का सिर्फ एक ही रास्ता है कि उन्हें इमोशंस कैसे फील करे उसके लिए ट्रेन किया जाए। लेकिन ये करना आसान नहीं होता है क्योंकि psychopathy में अर्ली डिटेक्शन बहुत ज्यादा मायने रखता है। मान लो बचपन में एनिमल्स के साथ बुरा बर्ताव करना या फिर किसी को चोट पहुंचा के भी उसके लिए बुरा महसूस ना करना, ये सब कुछ आगे जाके काफी वायलेंट एक्शंस में तब्दील हो सकता है एंड मे बी ये सब इशारा करता है टुवर्ड्स psychopathy. इसे इग्नोर करने से बेहतर है कि पेरेंट्स और टीचर्स को मिलके इसे एज अ मेंटल इलनेस लेना चाहिए and they should take the right treatment, क्योंकि अर्ली स्टेज यानी कि चाइल्डहुड में ही psychopathy के इंटरवेन करने से इन साइकोपैथ्स को आगे जाके वायलेंट होने से बचाया जा सकता है। बिहेवियरल थेरेपी, ग्रुप थेरेपी जैसे ट्रीटमेंट से इन बच्चों को psychopathy में एंगेज होने से बचाया जा सकता है। हारे मानते हैं कि सारे साइकोपैथ्स क्रिमिनल्स नहीं होते, कुछ सीईओज भी साइकोपैथ्स होते हैं, कुछ मीडिया के लोग भी साइकोपैथ्स होते हैं, लेकिन these potential criminals can be productive at the same time because of the right tools given at the right time. लेकिन अब मेरा एक सवाल है कि अगर psychopathy एक मेंटल बीमारी है तो क्या उन क्रिमिनल्स को जो दिल दहला देने वाले क्राइम्स करते हैं, क्या उन्हें सलाखों के पीछे भेजना चाहिए या फिर किसी दूसरे मेंटल डिसऑर्डर की तरह उन्हें भी ट्रीटमेंट मिलना चाहिए? यूके और यूएसए में साइकोपैथ्स को आइडेंटिफाई करके उनकी मेंटल हेल्थ कंडीशन को ठीक करने के लिए कई सारे लॉज बनाए गए हैं instead of directly putting them in the prison. लेकिन इंडिया में ऐसा कोई रूल नहीं है। The Indian judicial system follows the act is not culpable if the mind is not guilty, यानी जब तक मन दोषी नहीं है तब तक किया हुआ काम भी गलत नहीं है। तो साइकोपैथ्स के केस में ये अप्लाई नहीं होना चाहिए बिकॉज वो अपने गिल्टी माइंड के वजह से ये सारे क्राइम्स नहीं करते, but they do it because of a mental illness called Psychopathy. मेंटल डिसऑर्डर्स होने पर क्लिनिकल और साइकेट्रिक टेस्ट किए जाते हैं, लेकिन ये चीज़ साइकोपैथ्स पर अप्लाई नहीं होती है बिकॉज वो मेंटली काफ़ी फिट लगते हैं। और तो और वो बिना किसी पछतावे के अपने गुनाह को कबूल कर देते हैं, जैसे कि दरभंगा सिंह ने अपना क्राइम कमिट किया था। इस सब की वजह से उन्हें एक पत्थर दिल क्रिमिनल का नाम दे दिया जाता है, लेकिन असलियत में वो मेंटल पेशेंट्स होते हैं। यहाँ अनअवेयरनेस होने की वजह से लोग दूसरे मेंटल डिसऑर्डर्स और psychopathy के बीच का डिफरेंस नोटिस नहीं करते हैं। अगर हम सोल्यूशन की बात करें तो इसमें सारे ही लोग जो लॉ से रिलेटेड है, that is from police to the जज, सभी को एक ऐसा प्रोग्राम प्रोवाइड कर दिया जाना चाहिए जिसमें they know that how someone with a mental disorder of psychopathy can turn into a dangerous criminal. Psychopaths अपने दिमाग का शिकार बन जाते हैं, तो अब इसमें आप ही बताइए क्या उनको जल्लाद के पास भेजना चाहिए या फिर डॉक्टर्स के पास? Do let us know in the comments section. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो then do not forget to hit that like button and share this video with your friends. And if you want more such interesting videos then do subscribe to BigBrainco.